Welcome to new nursery. आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे लीची का plant. दोस्तों, लीची किसको नहीं पसंद है? पूरे भारत देश में हर घर में इसको खाया जाता है जब इसका टाइम आता है। और मुझे इसके बारे में अलग से बोलने की भी ज़रूरत नहीं, आप सभी को पता है कि ये काफ़ी टेस्टी फ्रूट में शुमार है। हर एक बंदे को इसका फ्रूट खाना पसंद है और ये मार्केट में सिर्फ टेस्टी वैरायटी ही नहीं है बल्कि बहुत कीमती फ्रूट में भी शामिल है। और आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि क्या इसको कमर्शियली एज अ फार्मिंग इसका बाग लगा के क्या अच्छा इनकम लिया जा सकता है। तो दोस्तों, बिल्कुल जा सकता है। अगर कोई किसान चाहे कि मैं एक एकड़ दो एकड़ में इसका बाग लगाऊंगा और उसमें उसके ज़रिए अच्छा इनकम सालाना मेरे को आएगा, अगर कोई किसान ये सोच रखता है तो वो बिल्कुल सही सोचता है, क्योंकि पूरे भारत देश में बहुत सारे किसान इसके ऊपर काम कर भी रहे हैं और आज के टाइम पे बहुत अच्छा बिजनेस वो लोग कर रहे हैं। क्योंकि जब आप इसका फ्रूट मार्केट से ख़रीदने जाते हो तो लगभग डेढ़ सौ दो सौ रुपये पर किलो के हिसाब से आपको इसका फ्रूट ख़रीदना पड़ता है दोस्तों। और आप देख सकते हैं कि गुच्छे में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फ्रूटिंग इसमें आया हुआ है और ये बिल्कुल मेंटेनेंस कम है इसका, बहुत ही कम से कम ट्रीटमेंट में इसका फ्रूट आपका मिल जाता है और इसमें फ्रूट गिरने की चांसेस बहुत कम रहता है, इसलिए आपका loss free risk free farming भी आप इसको बोल सकते हो दोस्तों। जो पौधा आपको दिखाया जा रहा है इसका उम्र है सिर्फ और सिर्फ तीन से साढ़े तीन साल और एक एक फ्रूट का साइज़ रहता है लगभग दस से पंद्रह ग्राम, ठीक है। तो तीस पैंतीस फ्रूट में इसका एक किलो फ्रूट बनता है और जो एक किलो फ्रूट अगर डेढ़ सौ रुपये मिनिमम सौ रुपये भी आप, आपको किलो मिले तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो वैरायटी है bombai litchi, বোম্বাই লিচি का वैरायटी है ये, जो कि प्रोडक्शन में बहुत ही अच्छा है। तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि ये जो फ्रूट है का कितना ज़्यादा महंगा है, मतलब कितना ज़्यादा प्रॉफिटेबल है दोस्तों। तो दिक्कत ये आता है कि जब आ, इसका प्लांटेशन आप करते हैं तो इसमें से आपको इनकम आने में लगभग तीन साल आपको वेट करना पड़ता है। आप प्लांटेशन कर तो देते हो, आ, फ्रूटिंग भी आता है, लेकिन पहले साल में इतना ज़्यादा फ्रूटिंग नहीं आता कि आप उसको मार्केट में सेल कर पाओ। इसमें लगभग अच्छी इनकम आपको तीन साल के बाद शुरू होता है। तीन साल के बाद से आप ढाई तीन हज़ार ये फ्रूट एक एक plant से आप बहुत आसानी से कलेक्ट कर पाओगे। और अच्छी बात यह है कि हर साल आपका इनकम टाइम के हिसाब से ग्रोथ करता है। वो ये बात सच है कि पहले दो तीन साल आपको सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना पड़े, प्रॉफिट ना आए, लेकिन एक बार आपका इनकम इसमें से शुरू हो गया तो वो लॉन्ग टाइम तक चलेगा। और लॉन्ग टाइम मतलब कितना लॉन्ग टाइम, मिनिमम पचास साठ साल तो तो ये आपका फ्रूटिंग दे ही देगा, उससे भी ज़्यादा देगा। हमने एवरेज पचास साठ साल हमने लिया है दोस्तों। तो आप में से बहुत सारे ऐसे किसान हुए हैं जो इसके फार्मिंग करने में इंटरेस्टेड है। बहुत सारे ऐसे भी किसान हैं जिनको इसका फ्रूट खाना बहुत पसंद है दोस्तों। तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा, अगर आप इसको कमर्शियली बाग लगाते हैं तो भी बहुत अच्छा है, अगर टेरेस गार्डन बनाते हैं तो वो भी अच्छा है। तो इसका plant भी हमारे पास उपलब्ध है दोस्तों।